Hi guys and welcome back to my channel FZ classes. तो गाइस आज है तारीख 18 सितंबर और है संडे। आज हम thehindu न्यूज़पेपर को एनालिसिस करेंगे और इस न्यूज़पेपर में देखेंगे कि कौन-कौन से आर्टिकल हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये बहुत दिन से न्यूज़ में आया था और कल ही क्या हुआ इसको फाइनलाइज कर दिया गया है। तो cheetahs from Namibia get a new home India, यानी कि आप सब जानते होंगे नामीबिया से हम चीते ला रहे थे, तो कल, अ, मोदी जी के बर्थडे पर उन्हें न-, इंडिया में ला दिया गया है। PM releases 3 at national park in Madhya Pradesh. PM ने जो 8 चीता हैं उनमें से 3 को मध्य प्रदेश के कूनो पालपर नेशनल पार्क में छोड़ा है। तो prime minister Narendra Modi release a coalition of cheetah into the Kuno Palpur national park in Madhya Pradesh on Saturday. 8 animals including इसके अंदर 5, अ, फीमेल हैं और 3 इसमें क्या है मेल है, वर flown from a Windhoek Namibia से लाए गए हैं तो Gwalior, followed by न हेलीकॉप्टर राइड से इन्हें लाया गया है to the grassland of Kuno Palpur. Mister Modi release 3 of them. The cheetahs will be in release in specially designated enclosure where, uh, they will, uh, live for a month and begin a lifetime of acclimatization to Indian prairie and forest condition. यानी कि ये एक मंथ यहीं पे रहेंगे, जिससे यहाँ के हैबिटेट को एक्वायर कर लें, जीने का तरीका यहाँ पर सीख लें, यहाँ की कंडीशंस को, यहाँ के हैबिटेट को देख लें कि किस तरीके से रहा जाता है। मिस्टर मोदी ने in televised address said it could be in month before ordinary citizens could visit Kuno to spot to animals. यानी कि प-, पहले एक महीने ही रहेंगे, उसके बाद क्या होंगे यहाँ पर पीपल्स जाएँगे, जिससे क्या हो इनका विजिटिंग बन जाएगा, यानी कि इन्हें देखने के लिए पीपल जाएँगे। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए दो चीज़ इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, एक तो चीता और एक नामीबिया की लोकेशन। तो पहले नामीबिया के लोकेशन देख लेते हैं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अ, पिछले पी वाई क्यू में प्रीलिम्स में लोकेशन बहुत ज़्यादा पूछी गई है। तो नामीबिया आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट्स में देखने को मिल जाएगा, या आपको साउथ वेस्ट में देखने को मिल जाएगा अफ्रीका के। तो नामीबिया ये कंट्री है, इसके ऊपर आपको अंगोला देखने को मिल जाएगा और इसकी नेबरिंग कंट्रीज हैं बोट्सवाना और साउथ अफ्रीका। तीन इसकी नेबरिंग कंट्रीज हैं, अंगोला, बोट्सवाना और साउथ अफ्रीका। अब हमने नामीबिया की लोकेशन देख ली, अब चीता के बारे में थोड़ा सा जान लें। चीता एसिनोइस, अ, जुबेटस एक लार्ज कैट है जो अफ्रीका में मिलता है एंड सेंट्रल ईरान में। एक फास्टेस्ट लैंड एनिमल है, estimated to be capable of running at 80 to 128 kilometre ये चल सकता है, 1 kilometre per hour, 128 kilometre per hour इसकी स्पीड एस्टिमेट की गई है। With the fastest reliably record speed इसने करी है, मतलब 93 इन, and 98 kilometre per hour estimate की गई है। ये इसने करके दिखाया है, इतनी स्पीड इसकी प्रैक्टिस में आई थी। And as such has several adaptation for speed including a light build, long thin legs हैं इसके, लॉन्ग टेल है। It's typically reaches 67 94 centimeter at the shoulder and the head and body length is between 1.1 and 1.5 meter. Adult weight आपको इसका देखने को मिल जाएगा 21 एंड 72 केजी के lump sum. Its head is small, इसका हेड स्मॉल है एंड राउंडेड है and has a short snout and black tear है like facial streak. Coat is coat is typically tawny to creamy white, white देखने को मिल जाएगा थोड़ा सा, pale buff and is mostly covered with evenly spaced solid black spots पे देखने को मिल जाएंगे आपको, पिक्चर में भी देखने को मिल जाएंगे solid black spot. Four sub species हैं इसकी जो रिकॉग्नाइज की जाती हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो इसकी जो फोर सब स्पीसीज है उसमें सबसे पहले है साउथ ईस्ट अफ्रीकन चीता है। इसकी डिटेल्स थोड़ी सी देख लेते हैं। नॉमिनेट सब स्पीसीज है, इट जेनेटिकली डाइवर्स हुई है एशियाटिक चीता से। As of 2016 largest population nearly 4000 individually sparsely distributed in Angola में मिला था ये, बोट्सवाना में, मोजाम्बिक, नामीबिया, साउथ अफ्रीका और ज़ैम्बिया में। एशियाटिक चीता के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, इसकी डिटेल्स। ये सब स्पीसीज है जो सेंट्रल ईरान में ही आपको मिलेगी and is the only survivor cheetah है पॉपुलेशन इन एशिया में, यानी कि एशिया में एक ओनली सर्वाइविंग चीता है ये। As of 2022 only 12 individual were estimated to survive in Iran, यानी कि 12 ही बचे थे जो ईरान में सर्वाइव करें। 9 ऑफ विच आर मेल्स, जिसमें से 9 मेल थे और 3 इसमें फीमेल थी। North East African cheetah, the sub species occur in northern Central African Republic में देखने को मिल जाएगी, चैड में, इथोपिया में, साउथ सूडान में, in small heavily fragmented population. In 2016 the largest population of 238 individual occur in northern CR में देखने को मिल जाएगी, यानी कि सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में सबसे ज़्यादा है। And the south eastern Chad में देखने को मिल जाएंगे। The diverse genetically from the South East African cheetah, इतने ईयर्स एगो ये डाइवर्स हुए थे किससे, साउथ ईस्ट अफ्रीकन चीता से। नॉर्थ वेस्ट अफ्रीकन चीता के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। The sub species occur in Algeria, Benin, Burkina Faso, Mali, Niger. In 2016, the largest population of 191 individual occur in Adrar des Ifoghas, Aghar and Tagil and Ajir in South Central Algeria में देखने को मिल जाएंगे। नॉर्थ ईस्टर्न माली में। It is list as in critical endanger है on the I U N C red list में, I U N, I U C N red list में क्या है, क्रिटिकल इंडेंजर्ड स्पीसीज है। अब चीता के बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में जान लेते हैं।
तो चीता वल्नरेबल में देखें तो आईयूसीएन में देखने को मिल जाएगा, आईयूसीएन में वल्नरेबल है, साइट्स में अपेंडिक्स वन में है। और इसके बारे में थोड़ी सी साइंटिफिक क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। किंगडम क्या है इनका, एनिमालिया। फिलम क्या है, कोर्डाटा। क्लास कौन सी है, मैमलिया। ऑर्डर कौन सा है, कार्निवोरा। सब ऑर्डर कौन सा है, फेलिफॉर्मिया। फैमिली कौन सी है इसकी, फेलिडिया। और सब फैमिली कौन सी है, फेलिया। और जेनस क्या है, एसिनोनियस, जैसे हमने देखा था अभी। स्पीसीज कौन सी है, ए जुबेटस। अब हमने चीता के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, वो इसी पेज पर दिया गया है। Joymala's case flags gives in private ownership norms for elephant. ये जो जॉयमाला है ना, ये एक एलिफेंट है, ये टेम्पल एलिफेंट के बारे में यहाँ पर बात की गई है। क्योंकि गाइस क्या होता है, जो एलिफेंट ओनर होते हैं उनके पास प्राइवेट एलिफेंट होते हैं अपने, और प्राइवेट एलिफेंट होने के बावजूद वो सरकार से उस चीज़ की परमिशन नहीं लेते। Six states have 96% of captive, इन्हें क्या बोलते हैं, कैप्टिव एलिफेंट बोलते हैं, जिनके ओनर प्राइवेट होते हैं विदाउट ओनरशिप सर्टिफिकेट। उनके पास ओनरशिप सर्टिफिकेट भी नहीं होता, लेकिन उनके पास क्या होते हैं, एलिफेंट होते हैं। जॉयमाला's केस फ्लैग्स। अब हमें क्या पढ़ना है इस आर्टिकल में, टेम्पल एलिमेंट एलिफेंट के बारे में पढ़ना है। तो थोड़ा सा टेम्पल एलिफेंट के बारे में पढ़ लेते हैं। तो टेम्पल एलिफेंट एक टाइप ऑफ कैप्टिव एलिफेंट है। मैनी मेजर टेम्पल्स के पास अपने एलिफेंट होते हैं, मतलब उनके पास सर्टिफिकेट भी नहीं होता, लेकिन उनके पास अपने एलिफेंट होते हैं। अदर हायर और एंड डोनेटेड एलिफेंट, यानी कि या तो उन्हें खरीदते हैं या उन्हें क्या करते हैं, जो वहाँ पर पूजा करने वगैरह आते हैं वही लोग उन्हें डोनेट कर देते हैं during the festive season, festive season के दौरान। Temple elephant are usually wild elephant होते हैं, जो टेम्पल एलिफेंट होते हैं। Poached from the forest of north east India, यानी कि उन्हें पोच किया जाता है कहाँ से, नॉर्थ ईस्ट इंडिया से। From wild herds at a young age and then sold किया जाता है उन्हें कैप्टिविटी टू टेम्पल्स को उन्हें बेचा जाता है। Their treatment in captivity has been the subject of controversy and condemnations by some, while others claim that elephant form an vital part of socio economic framework. यानी कि कुछ इनकी क्रिटिसाइज भी करते हैं और कुछ कहते हैं क्या है, एलिफेंट एक सोशियो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क का पार्ट है, विटल पार्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। Of many temples, ceremonies and festivals in India, particularly in south में इसको बहुत यूज किया जाता है। Largest elephant farm in India is Punnathoor Kotta of temple of a Guruvayur, यानी कि लार्जेस्ट टेम्पल फार्म आपको कहाँ पे देखने को मिल जाएगी, पुन्नतुर कोटा में, of the temple of Guruvayur Guruvayur. It has about 59 captive elephants हैं इस टेम्पल में। कितने, 59 captive elephants. It currently houses 58 captive elephants है इसमें अब इस टाइम पे प्रेजेंट में। ऑफिस 53 अडल्ट मेल्स है और 5 क्या है, फैमिलीज इसकी देखने को मिल जाएंगी, 5 इसमें फीमेल्स देखने को मिल जाएंगी। अब एलिफेंट की बात करें तो ये आपको ये एलिफेंट देखने को मिल जाएंगे जो टेम्पल्स में रहते हैं।
पेंटेड टेम्पल एलिफेंट कनिचपुर कनिचपुरम में देखने को मिल जाएगा। Temple elephant of an temple elephant of an Virupaksha temple Lakshmi Devi देखने को मिल जाएगा। Temple elephant carries the idol of an lord of Virupaksha. The procession goes around to receive the offspring offering from the devotees. Location Hampi Karnataka में देखने को मिल जाएगा। और कैप्रिशोनिड एलिफेंट श्री पुरथ्रिवियासा टेंपल में देखने को मिल जाएगा। ये सब एलिफेंट आपको टेम्पल्स में देखने को मिल जाएंगे। इनके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, सिर्फ इनका नाम याद रखना है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो सिक्स पेज पर दिया गया है स्टेट्स की न्यूज़ में। तो ये आर्टिकल है Lokayukta police register FIR against Yediyurappa Vijayendra. तो लोकायुक्त पुलिस ने क्या किया है, अभी एफआईआर रजिस्टर की है किसके अगेंस्ट, येदियुरप्पा जो फॉर्मर सीएम है किसके, कर्नाटक के, और विजेंद्र जो बीजेपी के लीडर हैं उनके against. Case pertains to corruption in Bangalore development authority housing contract, यानी कि केस किसके लिए, करप्शन के लिए इन पर लगाया गया है, क्योंकि इन्होंने करप्शन किया था किस चीज़ में, Bangalore development authority housing contract में। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, लोकायुक्ता। तो लोकायुक्ता के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो लोकायुक्ता की अगर बात करें तो इसे हम लोक आयुक्त भी बोलते हैं। एक इंडियन पार्लियामेंट्री अम्बुड्समैन है। अम्बुड्समैन मतलब इसको अम्बुड्समैन कहाँ बोलते हैं, स्वीडन में इसको अम्बुड्समैन बोलते थे, इसलिए क्या है, पार्लियामेंट्री अम्बुड्समैन है। Executed into power through and for each of state government of India, यानी कि स्टेट्स में इसको बनाया जाता है आ, किस चीज़ के लिए, पावर को एग्जीक्यूट करने के लिए। It is brought into effect in state after passing the Lokayukta act के बाद इसको स्टेट में लाया गया था। In respective state legislature and a person of reputable background, जिसका रेपुटेबल बैकग्राउंड होगा और स्टेट लेजिस्लेचर में होगा, उसको इस पोस्ट के लिए नॉमिनेट किया जाएगा। The post is created to quickly address grievances against the working integrity and efficiency of the government और its administration. Public servant once appointed Lokayukta can't be dismiss. एक बार अगर लोकायुक्ता को अपॉइंट कर लिया तो उसको ना डिसमिस कर सकते ना उसको ट्रांसफर कर सकते गवर्नमेंट के द्वारा। And can only be remove, उसको रिमूव किया जा सकता है सिर्फ पासिंग इन इम्पीचमेंट मोशंस के द्वारा by the state assembly, making it a power deterrent against corruption and maladministration of governing system. यानी कि अगर वो करप्शन के अगेंस्ट में आया हो और अगर वो एडमिनिस्ट्रेशन में मल एडमिनिस्ट्रेशन में यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कुछ उसने छेड़छाड़ की हो, मतलब उसका सिस्टम का अच्छे से यूज़ ना किया हो, तो उसमें सिर्फ उसको पकड़ा जा सकता है, लेकिन लोकायुक्ता को कभी भी डिसमिस और ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता। The administrative reforms commissioner for redressal of citizens Grievances submitted its interim report to the Prime Minister in October 1966। इसके द्वारा इसको लाया गया है। एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन ने अपनी एक रिपोर्ट दी थी जिसको इंटरिम रिपोर्ट बोला गया था प्राइम मिनिस्टर को अक्टूबर 1966 में। इसके रिकमेंडेशन में एक, अ, इंस्टीट्यूट को सेटअप करने की बात कही थी लोकायुक्ता को। In each of the states में वो इन्वेस्टिगेट, इन्वेस्टिगेट करेगा complaints against the administrative actions and improve करेगा standard of public administration in India through investigation of complaint against administrative actions which include complaints of corruption, favoritism and in-, indiscipline as the other existing system to handle these issues. Corruption को देखेगा, फेवरेटिज्म को देखेगा और इनडिसिप्लिन जो हो रहा है गवर्नमेंट में सिस्टम में उसको देखेगा। Namely courts, departmental authorities and other avenues were not sufficient to deal with issues of corruption. यानी कि जो डिपार्टमेंट अथॉरिटीज़ है वो इस चीज़ को सफिशिएंट नहीं है, इस चीज़ के डील में सफिशिएंट नहीं है कि वो, अ, करप्शन को देख सकें और अदर मल प्रैक्टिसेस को देख सकें, इसलिए इसको लोकायुक्त को अपॉइंट किया गया था। Public servant and therefore an alternative and efficient system machinery was needed. In 1968 government of India on the basis of administrative reform commission reports और इसके रिकमेंडेशन पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक इंस्टीट्यूशन को एस्टेब्लिश किया जो क्या था, Lokayukta. On the pattern of ombudsman institute and introduce a bill. जैसे स्वीडन में अम्बुड्समैन है इंस्टीट्यूशन का, ऐसी यहाँ पर लोकायुक्ता है। और इस बिल को इंट्रोड्यूस किया गया था appointment of Lokpal and his deputies as national level. Lokpal को कहाँ पर अपॉइंट किया गया था, नेशनल लेवल, आपको याद रखना है लोकपाल नेशनल लेवल और Lokayukta state level. And included Lokayukta को भी इंक्लूड किया गया स्टेट के लिए। तो द बिल पास हुआ लोकसभा में, लोअर हाउस में, it could not be pass in Rajya Sabha में, अपर हाउस में इसको पास नहीं किया गया। However, the bill formed the basis of the legislation in several states for the creation of Lokayukta, and the provisions of the Lokayukta Act varied from one state to another. यानी कि जो प्रोविजन है लोकायुक्ता एक्ट के वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट वेरी करते हैं। As a result of this resolutions were adopted in first All India Lokayukta and APA UPA Lokayuktas conference held in Simla to keep a uniformity in all, uh, the provinces of and various act of the state, and the same were reiterated in the All India Lokayukta and UPA Lokayuktas conference held in Bhopal. On इसके लिए कि स्टेट में सब में लाया जाए, बहुत सारी, अ, कॉन्फ्रेंसेज हुई शिमला में, भोपाल में, नाइन्थ एंड टेंथ अक्टूबर 2010 में। As it was resolved that uniformity, uh, uniformity in the acts of a all state is necessary and hence it was planned that this would be feasible only by the central legislator के द्वारा इसको feasible यानी कि इसको कंट्रोल किया जाएगा लोकायुक्ता को। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है।
हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो नाइन्थ पेज पर दिया गया है। इस इमेज से हमें समझना है उस आर्टिकल को, यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट इस इमेज से निकालने हैं। तो इस इमेज में बताया गया है एक angler during the Kashmir fly fishing competition हो रहा है कश्मीर में ऑन द लीडर रिवर। कौन से रिवर पर? लीडर रिवर पर। Organise by the Jammu and Kashmir tourism development ने इसको ऑर्गेनाइज किया है अ, अ, फलकगम में सैटरडे में। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो फ्लाइंग फिश देखनी है हमें और एक लीडर रिवर के बारे में थोड़ा सा समझना है। तो चलिए सबसे पहले फ्लाइंग फिश के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो फ्लाइंग फिश क्या है? Exocoetidae are family of marine fish है in the order Balaniformes class Acetopterygii known colloquially as flying fish और फ्लाइंग कॉड भी इसको बोलते हैं। About 64 species are grouped in 7 to 9 genera में ये 64 स्पीसीज रहती हैं। While they can not fly in the same way, ये ऐसे नहीं फ्लाई कर सकती जैसे बर्ड फ्लाई करती है। Flying fish can make powerful, ये पावरफुल हो सकती हैं। Self propelled leaps out of the water where their long wing like fins enables gliding for considering distance above the water surface, यानी कि वाटर सरफेस से कुछ ऊपर तक ही जो इनके पंख हैं उनसे उड़ सकती है। The main reason for this behaviour is thought to be an escape from under water. Main reason ये क्या है इसका उड़ने वाली, अ, फ-, फिश का, कि ये, अ, पानी से बाहर निकलना चाहती हैं, प्रेडेटर्स ने बताया है। विच इंक्लूड, इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी फिश, ये आपको याद रखनी है उड़ने वाली। स्वॉर्ड फिश, मैकरल, ट्यूना भी उड़ती है और मार्लिन भी उड़ती है अमंग अदर्स। तो their periods of flights expose them to attack by avian predators such as frigate birds, इन्हें फ्राइगेट बर्ड्स भी बोलते हैं। Barbados is known as land of the flying fish. Barbados country है वो क्या है, एक लैंड ऑफ फ्लाइंग फिश उसको बोलते हैं। And the fish is one of the national symbol of the country. इस कंट्री का जो फिश है वो क्या है, नेशनल सिंबल है। The Exocet missiles is named after them as variants are launch from under water and take a low trajectory skimming the surface before striking their target. अब हमने इसके बारे में जान लिया। अब इसके बारे में थोड़ी शॉर्ट इंफॉर्मेशन देख लेते हैं, जैसे चीता के बारे में देखी, देखी थी। साइंटिफिक क्लासिफिकेशन क्या है, किंगडम कौन सा है इसका, एनिमेलिया। फिलम कौन सा है, कोडेटा। क्लास कौन सी है, एसिटोप्टेरिजी। ऑर्डर कौन सा है, बेलेनिफॉर्मस। सबका ऑर्डर कौन सा है, एसोसिएटेडल। और सुपर फैमिली कौन सी है इसकी, एसोसिएटेड, एसोसिटोइडिया। अब देख लेते हैं, अ, लीडर रिवर के बारे में। तो लीडर और लीडर रिवर एक 73 किलोमीटर रिवर है, सिचुएटेड है Kashmir valley of Jammu and Kashmir India में। यह ओरिजिनेट होती है from the Kolahi glacier and feeds the Jhelum river. Jhelum rivers को फीड्स करती है in the Mirgund, uh, Khanabal at the altitude of 1615 metres. अब इसके बारे में थोड़ा शॉर्ट में देख लेते हैं साइड में। कंट्री क्या है, इंडिया में ये बहती है। Union territory Jammu and Kashmir में मेनली। रीजन क्या है, कश्मीर वैली। डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, अनंतनाग।
फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स क्या है इसकी, लोकेशन कोलाहोई ग्लेशियर, एलिवेशन नहीं जानना, माउथ देखना है इसका, माउथ कहाँ से निकलती है, Jhelum river at Mirgund Khanabal. Length इसकी कितनी है, 73 किलोमीटर। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल है जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट, वो टेंथ पेज पर दिया गया है। Kyrgyzstan Tajikistan hold talks to end border fighting. अभी क्या हुई है, एससीओ की मीटिंग हुई, मीटिंग हुई है, उसमें भी ये दोनों मिले थे। और दूसरा किर्गिस्तान और तजाकिस्तान में हमेशा फाइटिंग देखने को मिली है, कब से, 2021 से। क्यों फाइटिंग देखने को मिली है, क्योंकि एक डिस्प्यूट चला था वाटर राइट्स पर and the installation of surveillance यानी कि निगरानी पर कैमराज बाय तजाकिस्तान, जो तजाकिस्तान ने क्या लगा दी थी, कैमरेज लगा दी थे। Led to clashes near the border that killed at least 55 peoples उस टाइम पर मारे गए थे। The president of Kyrgyzstan and Kazakhstan Sadyr Japarov and Emomali Rahmon Friday में मिले हैं summit of the Shanghai Cooperation Organisation Uzbekistan में। At least 24 killed over 100 injured in the clash this week, यानी कि इस वीक बीच में क्या हुई है, फाइटिंग देखने को मिली है जिसके अंदर 24 लोग मारे गए हैं और 100 इंजर्ड हुए हैं। तो इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इशू तो हमने समझ लिया कि वाटर डिस्प्यूट्स पर सर्विलांस जो कैमरास लगा लिया दिए, जो सर्विलांस कैमरा लगा दिए थे तजिकिस्तान ने, उसके ऊपर डिस्प्यूट चला है। अब इस आर्टिकल में वो एक और चीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, किर्गिस्तान और तजिकिस्तान की लोकेशन। तो चलिए इनकी लोकेशन थोड़ी सी देख लेते हैं। तो आपको दोनों कंट्रीज सेंट्रल एशिया में देखने को मिल जाएंगी, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान दोनों एक साथ देखने को मिल जाएंगी। कजाकिस्तान के बॉर्डर कौन कौन सी कंट्री शेयर करती हैं, चाइना, कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान, और खुद ताजिकिस्तान। ताजिकिस्तान के कौन कौन सी करती हैं, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान हो गई, किर्गिस्तान हो गई, चाइना हो गई और उज्बेकिस्तान हो गई। तो आपको नेबरिंग कंट्रीज ज़रूर याद रखनी है क्योंकि नेबरिंग कंट्रीज़ के बारे में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हाँ, नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो साइंस एंड टेक में दिया गया है। How climate change is altering Indian monsoon, यानी कि किस तरीके से क्लाइमेट चेंज ने इफेक्ट डाला है इंडियन मानसून में, क्योंकि गाइस इस बार बहुत कम बारिश देखने को मिली है। इन पॉइंट्स को हमें पढ़ना है, फिर हम देखेंगे कि क्लाइमेट चेंज क्या होता है। फर्स्ट क्या है, it is complex to understand the rainfall variability and how monsoon patterns have been behaving of late particular this year. इस साल बहुत कम मानसून आया और बहुत लेट मानसून आया, इस वजह से बताया कि क्लाइमेट चेंज ने किस तरीके से हमारे जो ये है हमारा मानसून है उस पर इफेक्ट डाला है। Second, alarming increase in floods and droughts आए, बहुत ज़्यादा फ्लड्स बाढ़ वगैरह और सूखा पड़ा है इस साल। Provides direct evidence of how global warming, ये प्रोवाइड्स कराता है कि किस तरीके से डायरेक्ट ग्लोबल वार्मिंग ने वार्मिंग ने हमारे मानसून को क्या किया है, इफेक्ट किया है। Madhya Pradesh, Gujarat, Rajasthan and the parts of Maharashtra have recorded excess rainfall in this year. Madhya Pradesh, Gujarat और राजस्थान में खूब बारिश हुई है इस साल भी। For in contrast West Bengal, Jharkhand and Bihar ने कोई भी बारिश नहीं देखने को मिली है वहाँ पर, नॉर्मल बारिश। Back to back active monsoon system in the Bay of Bengal in July led to excess rainfall to the tunes of 8%. Actually rainfall recorded 472.8 millimeter rain हुई है इस बार, as against the normal of 437.2 millimeter. August 2 saw two back to depressions forming in the Bay of Bengal and traveling across central India. While summer monsoon rainfall each year is unique, summer monsoon rainfall क्या होता है, ईच ईयर यूनिक होता है। Been in large regional and temporal variability in rainfall this year. Eight point क्या है, there is an evidence that global warming increase the functions in the monsoon resulting in both long dry and period and short spells of heavy rains periods देखने को मिला है, यानी कि ज़्यादा गर्मी पड़ी है और कम बारिश पड़ी है इस बार। अब इस आर्टिकल में हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्लाइमेट चेंज के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो कंटेम्प्रेरी क्लाइमेट चेंज इंक्लूड्स बहुत, इसमें ग्लोबल वार्मिंग भी होती है और ये इम्पैक्ट करता है अर्थ का वेदर पैटर्न्स कि किस तरीके से वेदर चेंज किया जाए, यानी कि गर्मी कितनी हो और सर्दी कितनी हो। There has been a previous period of climate change but the current rate of climate change is distinctly more rapid, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लाइमेट चेंज देखने को मिलेगा प्रेजेंट में। And is being cause by human, ये सब किसके द्वारा हो रहा है, ह्यूमन्स के द्वारा। बर्निंग फॉसिल फ्यूल्स जलने हैं, एड्स ग्रीन हाउस गैस, जिससे क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस गैस एड्स हो रही हैं एटमॉस्फेयर में। Mostly important carbon dioxide and methane. Smaller contribution come from agriculture से होता है कुछ कंट्रीब्यूशन, क्योंकि इंडस्ट्रियल प्रोसेस से एंड फॉरेस्ट लॉस से। Green house gases warm the air by absorbing heat radiate by the earth. Green house gases क्या कर देती हैं, हवा को गर्म कर देती हैं हीट को एब्जॉर्ब करके जो अर्थ पर आ रही है। Trapping the heat near the surface, यानी कि वो, वो क्या कर लेती हैं, ट्रैप कर लेती हैं हीट को सरफेस के अंदर। Green house gas emission amplify this effect causing the earth to take in more energy from sunlight than it can radiate back into the space. यानी कि इसके द्वारा ग्रीन हाउस गैसेस के द्वारा जो इमिशंस है वो कम देखने को मिल रहा है। हमारी अर्थ क्या कर रही है, जो सनलाइट से रेज आ रही है उनको ज़्यादा एब्जॉर्व कर रही है, जबकि रेडिएंट उनको नहीं कर रही ज़्यादा, रेडिएट ज़्यादा करना चाहिए स्पेस में। ड्यू टू क्लाइमेट चेंज की वजह से डेजर्ट्स बढ़ते जा रहे हैं, wild heat waves and wild fires देखने को मिल रही है बहुत common. Increase warming in the Arctic, यानी कि जो आर्कटिक ऊपर वाला रीजन आपको देखने को मिल जाएगा। आर्कटिक के बारे में थोड़ा सा देखें तो आर्कटिक यहाँ को आपको ऊपर वाला जो रेड कलर का रीजन है ये क्या है, आर्कटिक रीजन इसको बोलते हैं। तो आर्कटिक रीजन जो यहाँ पर ठंड होती थी बिल्कुल, वहाँ पर भी आपको मेल्टिंग permafrost, glacier retreat and sea ice loss देखने को मिल रहा है, यानी कि ग्लेशियर वहाँ पर मेल्ट हो रहे हैं। Higher temperature are also causing more intense storms, drought and other weather extremes. Rapid environmental change in mountains, mountains के इन्वायरमेंट में बहुत रैपिड चेंज देखने को मिला है कोरल रीफ्स में। And Arctic is forcing many species to relocate और become extinct. Climate change threaten peoples with food and water scarcity, food और वाटर स्कारसिटी हो सकती है, इससे कमी हो सकती है पानी की क्लाइमेट चेंज की वजह से। फ्लडिंग बढ़ सकती है, ज़्यादा हीट हो सकती है और ज़्यादा डिसीज़ हो सकती हैं जिसकी वजह से। एंड इकोनॉमिक लॉस देखने को मिल सकता है और ह्यूमन का माइग्रेशन देखने को मिल सकता है एंड कन्फ्लिक्ट कन्फ्लिक्ट हो सकता है इसके रिजल्ट में। World Health Organization calls climate change the greatest threat to the global health in the twenty one century, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कहा है कि ग्लोबल थ्रेट है, ग्रेटेस्ट थ्रेट है ग्लोबल हेल्थ के लिए ट्वेंटी वन सेंचुरीज में जो अब चल रही है। Even if efforts to minimize future warming are successful, some effect will be continue for centuries. These include sea level rise हो जाएगा, वार्मर मोर एसिडिक ओशंस देखने को मिल जाएंगे आपको। अब हमने क्लाइमेट चेंज के बारे में भी सब कुछ जान लिया। अब देख लेते हैं नेक्स्ट आर्टिकल जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो गाइज ये आर्टिकल थे, क्योंकि संडे में कुछ कम आर्टिकल आते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद एंड नेवर गिव अप।